आयोध्या जनपत के मिलके पूरु सरक्ल छेतर अंतरगर ट्यूशन पढ़ने गई नाबालिक छात्रा से युवक द्वारा दुशकर्म किये जाने का मामला सामने आया है फुलिस ने मकदमा दर्ज करते हुए आरोफी को गिरफतार भी कर लिया है ठाना इनायत नगर छेतर के गाउन निवासनी छात्रा ट्यूशन पढ़ने गई थी जब वो अट्यूशन पढ़कर शाम को घर वापस आ रही थी तभी रास्ते में एक युवक ने उसे पकड़ दिया और जबरदस्ती उसके साथ दुशकर्म किया करिंदे के चंगुल से किसी तरह छूटी छात्रा रोते बिलगते अपने घर पहुँची और सारी घटना परिवार के लोगों को बताई पीडिता के पिता छात्रा को लेकर इनायत नगर कोत्वाली पहुँचे और घटना की तहरीर आरोपित के खिलाफ दी पीडिता छात्रा के पिता की तहरीर पर इनायत नगर फुलिस ने आरोपित के विरुद्ध, दुशकर्म वपॉसको एक्ट वे स्टी एक्ट के तहत मुकदमा पंजिकर्थ कर आरोपिय जितकुमार विशकर्मा को गिरफतार भी कर लिया है छित्रादिकारे मिलकिपूर ने बताये कि तहरीर क्याधार पर मुकदमा पंजिकर्थ करते हुए पीडिता का मेडिकल परिक्षन भी कराय जा चुका है जिसमा दुशकर्म की पुष्टी हुई है और आरोपित को गिरफतार कर जेल भेज दिया गया है सुचना मिलने पर पुलिस तद्काल मौके पर पहुची और पहुचने के तद्पासार पीडिता के मौकिक बयानों का अधार पर करवाई की गई वर्तमान समय में अभ्यूक्त को ग्रकार कर लिया गया है 511 मौक अपरा संक्या 511, 119, 119, 342, 306, 305 पहुच पहुची तद्पासार पहुची तद्पासार पहुची तद्पासार पहुची एश्टी कही असना अधारा अंकित की पीडिता है सेस विदिक करवाई की जाने है पाध में पाद विदिक करवाई और विक दों जेह देगा अधी मिटकल रिपोर्में भी पलप्टार की रिपोर्ट परशिक की रिपोर्ट आए सेयाई विंडियनूस के सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबादर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें